किसी अडिक्शन की वज़े से परेशान हो रहा व्यक्ति अपनी मित्र को परिचित को ये कहता है क्या करूँ अब या आदत छूटती नहीं है बहुत गहरे से इसकी जड़े फैल चुकी है उस निराशा भरे शब्द में वो उस आदत को छोड़ने के बारे में चर्चा कर रहा है जिसका वो पूरे तरीके से गोलाम हो चुका है परन्तु आदत वो छोड़ने के तरफ जा नहीं पा रहा है एक समय तक वो यहीं कहता है कि इतना कंट्रोल है उत पर जब चाहूं तब छ जल जाता है व्यक्ति खुद ही नहीं जान पाता ऐसी कई इस्ततियां है जिस्वयम के लिए ठीक नहीं है परन्तु धीरे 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 हम यह बात तो समझ पाते हैं सेल्फ जेस्टिवेकेशन से दूर हट करके हम कुछ गलत कर रहे हैं क्रोध है किसी भी तरीके की ऐसी एडिक्शन की एप्रोच है या व्यक्तिकत स्तर के उपर कोई भी ऐसी कुंठा जुड़ चुकी है जो नहीं होनी चाहिए मन जानता है परन्तु वहां से हम मुक्ति के लिए कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं वहां से दूर हटने के प्रयास सारे विफल साबित हो रहे हैं एक द तरह से वहां से हटने वाला हो व्यक्तिक इस तरह से सुधार की प्रक्रियाओं को लेकर आए एक जगे है उसका तारतम में वो नकारात्मक था और गहराई से जुड़ चुका है दूसरी जगे जो सकारात्मक है वहां तारतम में स्थापित करने के लिए उतनी ही महनत की आव इसिस्टनसी के रिक्वाइर्मेंट होती है ईश उपासना की पद्वतियों के साथ में जैसे जैसे व्यक्ति अपने स्वांसों के स्पंदन के साथ में उस हरी नाम को मैसूस करने वाला होता है वैसे ही ऐसी आदतों से दूर होने की प्रक्रियाओं के साथ होता है हम बारम ब और पे हम उस गुण को अपने भीतर विक्सत करने की ताकत को लेकर आना चाहते हैं, परन्तु वहीं सारे के सारे contradictions लगातार मन के भीतर बने रहते हैं, वहीं से सारे के सारे दुविधाएं लगातार मन के भीतर चलने वाली होती हैं, परन्तु एक बार जब व्यक्ति कृतसं क कल्पित होता है अपने मन के भीतर किसी को बताने की आवशक्ता नहीं कि हम ये आदत से मजबूर हैं और छोड़ना चाहते हैं मन के साथ में संबाद करने की आवशक्ता वहां होती है मन बारम बार जिवात को जन्म देने वाला होगा मन बारम बार उस नकारात्मक परवरती की लेकर जाने वाला होगा परन्तु मन के साथ में जब आध्यात्मिक चिंतन उस ईश शक्ति का विधान जुड़ गया तो यकीन मानिये व्यक्ति वहां से मुक्त होकर भी अपने जिवन को देखने वाला हो सकता है परन्तु वो प्रक्रिया आज और कल की नहीं है वो प्रक्रिया प्रतियक पल की है प्रतियक पल अपनी स्मर्तियों से उस बात को विलोग करने के आवशक्ता होगी जिसकी वज़े से हम मजबूर है परन्तु जब व्यक्ति उस आदत को सुधारने के तरफ जाता है नजाने कितने ही संघर्ष स्वैम के साथ देखता है परंतु यकीन मानिये उस विजय के साथ और बले ही वो लगू विजय हो उसके साथ में अत्यांत हर्ष भी जुड़े रहते हैं इसे वज़े से कोई भी ऐसे नकारत मकस्तती हो जो हमको मालूम है ठीक नहीं है कहां से उसकी फैसिनेशन निकल कर आ रही है किन लोगों की वज़े से वो आदत पुन है जागृत हो सकती है उसको इगनीशन मिल सकता है उन सब को दीर दीर हटाने के आवशक्ता होती है फिर अन्तु तकत्वा मन की निरबलता निरबाद गती मन के भीतर की आध्यात में एक और एकात्मक उसे व्यक्ति को रोकने नहीं देती प्रक्रिया लंबी जरूर हो परंतु व्यक्ति असंभव को भी संभव करने की ताकत रखता है यही कारण है कि एकांद में बैठ कर मनन किया जाए खुद को कहा जाए कि ऐसी इस्तिती से ऐसी तथा कथित जो किसी आदत की गुलामी है उ नहीं से जीवन आगे बढ़ने बला होता है इन सारी ही चर्चाओं के बाद हम आपके समक्ष दसपरवरी 2023 का दैनेक राशिफल लेकर उपस्तित हुए हैं चंद्रमा के स्तितिया कन्या राशिस्तान में ही है नौफरवरी की तरह है तो वही हस्तनक्षत्री वरिधिया शुक राशि के साथ में वियापारिक जीवन में किसी की भी मदद करने की तरफ जाना है तो अपनी सेमाओं की लखीर को आप बहुत अच्छे से खींच कर चलिएगा वैचारिक विद्रोह को बिलकुल भी जगह देने वाले नहीं हों कामकाज में जो भी लोग आज कामकाज में अ उनकी जगहे को किस तरह से संभाला जाए कैसे उन अविबस्तित्तियों को विबस्तितकरने का पयाहत न की आ जाए और इसी के साथ में जो मौसम से संबंदित बेमारियां कर रही है उस से कैसे बचा जाए यह एक वस्तु परक सोच अपने साथ में लेकर चलने की पूरी पर नहीं है जैसा आप चाहते हैं बुरशब राशी के जातकों के लिए पंचम भावस्त चंद्रमा की स्थियां लाब के सिरों को अंकित कर रही है वहीं पर जिन लोगों से भी मन मुटाव थे कामकाज अटक रहे थे वहाँ पुनहें अपनी रफ्तार को काबिस करने की जरूरत आपके लिए रहेगी इस बात को पुनहें दोहरा कर चलने वाले रहें ये कोई भी टास्क आपने स्वैम को दी है उसकी पूरती जब तक निकल कर नहीं आती है वहाँ अपनी उर्जा को बना कर रखेंगे किसी रिल अपने साथ में आती चली जाए तो साधा अच्छा है मेधोन राशी प्रतमतया बेसले स्वियर की अपरूच से स्वैम को पूर्णतया बचा कर चलने का प्रयात्न करें वहीं पर माता और पिता की स्वास्ते का विशेश दौर पर ख्याल रखने की आज आपके लिए आवश करके चलने की पूरी-पूरी requirement है याद रखिएगा कि बता के साथ किसी भी कामकाज को आगे बढ़ा रहे हैं या मित्रों के साथ किसी भी कामकाज में है वैचारिक विद्रहों से बचकर जीवन को देखने की पूरी-पूरी आवशकता है और वो ही तारतम में है जो यहां आ करक राशी यहां जॉब में नए आफर्स आज भी सामने आ सकते हैं कोई प्रफाइल चेंज की पॉसिबिलिटीज निकल कर आ रही है कैसे उसके साथ जोड़कर जीवन को हम देखने वाले होंगे यह मूल मंतर अपना कर चलने की जरुरत रहेगी और वहीं पर भावी-भवि के दिवस में अपने साथ जरूर आप लेकर आईएगा वहीं चंद्रमा परदान राशी के जात्कों को चाहिए कि जो भी संबंद आपके साथ निकट वरती स्ततियों में हैं उनके साथ कैसे हम स्वेहम को जोड़ते हैं कैसे हम वहां से कुत्विक स्तरता लेकर देने वाले ह होते हैं वो भी एक महतुपूर्ण तत्य रहेगा वहीं आप जो कारें लंबे समय से अठके वो देख रहे थे इस वीकेंड के साथ में वहां कंस्ट्रक्टिव होकर प्रयास की जा सकते हैं जहां दूसरे लोग सबताह के अगले सिरे के साथ में कामकाज की परवरतियों को ज जरूर कीजिएगा वहीं सिंगराशी दना गमन की इस्ततियों के साथ में व्रद्धी है रिसर्ट संबंदिक कामकाज में बैटर्मेंट की प्रोस्पेक्ट्स लगातार जोड़े रहने वाले होंगे वहीं पर बाग गिगसा योग आपके साथ उस तरह से मौजूद नहीं है जैसे आप चाते हैं पर तो ये बात जरूर है कि नरनायक मौकों पर आपके द्वारा किये गए प्रयास आज भी सार्थक्ता को लेकर आएंगे प्रतिये के दूसे तीन गंटे के साथ में खुद को एक तरह से अनलेसिस के साथ में टाइम पांड़े अप्रोच में लेकर चल करना है उसकी यातरा कैसे आगे बढ़ेगी कैसे उस विचार धारा को अपने बहितर संपन्नता में लेकर आएंगे यह आभश रखता है और मैनुफेक्चरिंग संबंदी काम काज आज आपके लिए विशेश हदों पर सफलता की ब्रतिमान को अंकित करते चले जा रहे हैं स पक्ष के साथ में आप काफी हद तक एक अलग जुडाव को महसूस करने वाले होंगे यहां मानसिक सुख भी आपको पूरे तरीके से मिलता चला जा रहा है काम काज के साथ में इसे वज़े से मन के भीतर एक संतुस्टिक अप्रभाव गहरे से मौजूद है जो आप कमीशन संबंदी काम काज में महीनों से किसी वेक्ति विशेश के साथ में एक तरह से कनेक्शन एस्टबलेश कर रहे थे अंतुतो कत्वा वहां से अच्छे संगेत आपको मिलने वाले हो सकते हैं बुद्ध प्रदान राशी के जातकों को चाहिए कि यहां ग्रिहस्त वक्ष के साथ साथ में भी आप संबाद कोशल पूरे तरीके से अपना कर चलने वाले हो उनको किसी भी नरणा के बारे में अवगत करवाना है तो वहां पर भी आप अपने स्थियों को दिरंतर लेकर चलिएगा माता पिता संतान पक्ष और ग्रिहस्त पक्ष का पूरे तरीके से जो ख्या अबीते का जो कंस्ट्रक्टिव अप्रोच लिए होगा परन्तो किसी भी कामकाज की आकस्मिक तोर पर हामी भरने से आपको बचना चाहिए ये भी एक स्पस्ट दिता में के बीतरा रखें तो अच्छा वही तोला राशी सरुबर्थम संकेतों को कामकाज में समझने की आव पॉइंट होता है वहां तक एनरजी का फ्लो कैसे स्टबलिश है इस विचार धारा को रखने की जरूत रहेगी तोला राशी के जातकों को चाहिए कि आप यहां स्वास्ति संबंदी स्थियों से भी स्वें को काफी हद तक संभाल कर आगे बढ़ाने का प्रयतने जरूर करे और वहीं आप यह भी देखिएगा कि एकांत आजमन को संतुस्टी देने वाला होगा हमारी उपलब्दिया क्या है क्या काम का जब इस महीने के साथ में और आगे बढ़ाने हैं यह वचारधार अपने साथ रखें जो भी परिशानिया है वो भी कागस पर उगेरी जाएं ज के साथ में कुछ समय के लिए जीवन को जूड़ना और जो कामकाज की प्रक्रिया है वहां से डिटैच करके चलना ये भी एकावशक बिंदू रहता है वहीं वरिश्चक राशी इंट्यूशन का वीस आपके साथ में बना हुआ है ग्रिहस्त वक्ष का सहयोग यहां बहुत थीस का समय अंतराल लैबद दिस्ततियों के साथ में आपको आगे बढ़ाने वाला होगा जो कार लंबे समय से अटकाव की तरफ थे वहां पुने हैं प्रक्ति के निश्चल प्रतिमान देखने का प्रयत्न कीजिएगा और वहीं पर शुकरवार के दिबस में मादुरगा की आरादना और वासना के साथ में जिवन को लगातार जोड़ा जा सकता है इसमें कोई भी तरीके की कमी का सुरूप मौझूद नहीं परन्तु स्वास्त को लेकर और विशेश तोर पर यात्रा करते समय जो एक गती नियंतरन होती है उसको अपना कर आप जरूर चलिएगा वह वही दिमाग पर रखा जाए जो कई बार अंड्यू स्ट्रेस सामने आते हैं उनसे समलना काफी हद तक जरूरी है वही गनूर आशी नौकरी पेशा जीवन में आपके लिए आज तारतम में बहुत अच्छे से स्थापित होकर आगे बढ़ रहा है फ्लेक्सिबिलिटी के अ आध्यम आप निरंतर स्वयम के लिए विकसित करके चलना चाते हैं वहाँ पर भी डेफलिप्लिप्मेंट के मेजर्स मौजूद हैं हाला कि जो आप किसी भी नए शितर विशेश में अपना हाथ आजमना चाते हैं एक बार स्वयम को कहिएगा कैसे बढ़ें अनुभव कितन है औरजा से ही काम नहीं चलता बागी सारे संसादनों के विजरुत होती है इस एक बात को अपने वीतर तक आप जरूर आत्मसाद करें ये भी याद रखिएगा कि जो आप यहां डिमांड और सप्लाई के अबरोश के साथ में कोई भी गलत कॉम्बिनेशन एक्तियार कर ले कि कुछ लोग विद्रो में हैं कुछ लोग समर्थन में हैं परंतु हम दोनों ही जेगे नमशकार करके आगे बढ़ते चले जा रहे हैं ये आवशक्ता आज के दिवस में सब्तहा के अंतिम सरे में कामकाज के लिए रहे तो जादा अच्छा है और वहीं ये भी गौर की जि बागगे का सयोग आज भी बना हुआ है यातरा संबंदित कामकाज में बहतर सफलताओं कि परतिमान को आप इस्तापित करके आगे बढ़ने वाले हो सकते हैं मन के भीतर की जो भी विकृताएं हैं उनको हटा कर चलने का प्रयास कीजिएगा शिनदेव परदान राशी की ज प्रतानी से पहले एक बार स्वाहिम की साथ में मंतन की प्रक्रियाओं को जरूर अपना कर चलने का परयात्न करना चाहिए यह निवदन आपसे हम करना चाहेंगे और वहीं मकर राशी के जातकों से निवदन है कि हाईर एजुक्रिशन के साथ में पॉजटिव प्रोस्पेक और दुविधा के मानक स्थापित नहीं है यह भी याद रखें कि यहां जो क्रिहस्त वक्ष के साथ में मन मुटाव लंबे समय से बने हुए थे अब वो भी दूर हटने की प्रक्रियाओं के साथ नहोंगे मानसिक स्तिरता वहीं से पनपती चली जाहिए शनदेव की मूल त अच्छे से बनी हुई है पारिवारिक जनों का सायोग ठीक ठाक सतर पर यहां पर आपके लिए है परन्तु यह बात जरूर है कि आकस में खर्चा भी परेशान करने वाले होंगे बिलेश संबंदे कारे में बहतरी यातराएं टाली जाती हैं तो अच्छा है क्योंकि अस्ट जरूर आप अपनाईएगा मीन राशी व्यापारिक जीवन के अंदर आत्म विश्वास में वृद्धी रहेगी तो वहीं पर सरवांगिन लाप की स्तियां भी काफी हद तक आपके लिए एक अलगतारतम में देती चले जा रही है मानसिक सुक यहां बढ़ रहा है इसी वज जारिक प्रकरिया अपनागर चलिएगा स्टॉक मार्केट में इंवेस्मेंट्स को बढ़ाया जा सकता है वर्किंग अप्रोच में लग रहा है कि कोई भी वक्ति विशेश कॉंस्पिरेस से क्रेट कर सकता है हम पहले से कितना सावधान है मनें कि भीतर की स्तितियों को कैसे स अबसर महत रहे तो ये था दस फरवरी दो हजार तईस का अबदहने कराशिपल हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्तित होते रहेंगे धन्यबाद एवंकोटी शहर अभार